हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं Lalita Dahiya. दोस्तों, भारत के तीन नौसेना जहाज वर्तमान में philippines में हैं। आ, ये जहाज जाने का उद्देश्य क्या है, भारत और philippines के संबंधों पर भी हम इस संक्षिप्त परिचर्चा में चर्चा करने का प्रयास करेंगे। ये पूरा मुद्दा आपके अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के दृष्टिकोण से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम्पल सेट करने के उद्देश्य से। तो चलिए परिचर्चा की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले मुद्दे पे आते हैं। मुद्दा ये है कि भारतीय नौसेना के जो तीन जहाज हैं वो philippines के साथ समुद्री सहयोग को और ज्यादा मजबूत करने के उद्देश्य से मनीला पहुंच गए हैं। उनकी यात्रा दक्षिण चीन सागर में भारतीय नौसेना का जो पूर्वी बेड़ा है उसकी परिचालन तैनाती का हिस्सा है। इन तीन जहाजों में आईएनएस दिल्ली, आईएनएस शक्ति और आईएनएस किल्तान रविवार को मनीला पहुंच गए हैं और इसका उद्देश्य लंबे समय से चली आ रही भारत और philippines की दोस्ती को और ज्यादा मजबूत बनाना है, समुद्री सहयोग को और ज्यादा मजबूत बनाना है। अब हम एक बार पूरे परिदृश्य पे नजर डालें तो दोस्तों, अगर हम इंडो पैसिफिक रीजन की बात करें तो ये है पूरा का पूरा इंडो पैसिफिक रीजन और इस इंडो पैसिफिक रीजन में भी यदि हम स्पेसिफिकली philippines के आसपास वाले रीजन की बात करें तो ये है चाइना और ये है चाइना की नाइन डैश लाइन। ध्यान रखिएगा, चाइना दावा करता है कि इस नाइन डैश लाइन के अंतर्गत आने वाले पूरे क्षेत्र पे चाइना का ही आधिपत्य है, ये पूरा क्षेत्र चाइना के अंतर्गत ही आता है। जबकि philippines के बहुत सारे द्वीप यहाँ पे हैं, विशेष तौर पे स्कारबोरो शोल जैसे द्वीप हैं philippines के, जिन पे चाइना अपना दावा करता रहता है। 2012 में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने philippines के पक्ष में निर्णय भी दिया, लेकिन चाइना ने मानने से मना कर दिया। कहने का अभिप्राय यह है कि चाइना की जो आक्रमक आक्रामकता है वो इस रीजन में बढ़ती जा रही है। ऐसे में भारत अप्रत्यक्ष तौर पे philippines जैसे देशों के साथ सहयोग बढ़ा रहा है, यानी ऐसे देशों के साथ सहयोग बढ़ा रहा है जिनका डायरेक्ट चाइना के साथ टकराव है। ये भारत की इस रीजन में बढ़ती हुई भूमिका को दिखा रहा है। पूरे इंडो पैसिफिक क्षेत्र में भारत की भूमिका को अमेरिका जैसे देश पहले ही पहचान चुके हैं और भारत philippines जैसे देशों के साथ हर क्षेत्र में सहयोग करके अपनी इस भूमिका को और ज्यादा मजबूत बना रहा है। दोस्तों, ये जो सहयोग है, यानी ये जो भारत के जहाज philippines गए हैं, ये ऐसे समय में गए हैं, अभी हाल ही में चाइना के नौसेना, सरकारी नौसेना जहाजों के द्वारा philippines के जहाजों का रास्ता अवरुद्ध किया गया था। एक टकराव बढ़ा था दोनों देशों के बीच में। तो ऐसे में भारत की बढ़ती भूमिका इस रीजन में दिखती है philippines जैसे देशों के साथ संबंधों को बढ़ाने से। ध्यान रखिएगा, जहाज philippines नौसेना के साथ समुद्री साझेदारी जो अभ्यास है एमपीएक्स, इसमें भी भाग लेंगे, यानी समुद्री साझेदारी अभ्यास भी होगा दोनों देशों के मध्य। अब हम बात करें दोनों देशों के रिश्तों की, तो 2024 में भारत और philippines ने अपने राजनयिक संबंधों के 75 वर्ष पूरे किए हैं और मनीला और दिल्ली के बीच द्विपक्षीय साझेदारी मार्ग की रूपरेखा तैयार की थी 2024 में ही, यानी 75 वर्ष पूरे हुए हैं दोनों देशों के संबंधों के। यदि हम संबंधों के अलग अलग आयामों को देखें तो राजनयिक संबंधों की यदि बात करें तो औपचारिक तौर पे 26 नवंबर 1949 को philippines के साथ हमारे राजनयिक जो संबंध है वो स्थापित हुए थे और एक्ट ईस्ट पॉलिसी के बाद इस जो संबंध है इसको और ज्यादा मजबूती मिली, यानी हम philippines के साथ अलग अलग क्षेत्रों में बढ़ के सहयोग कर रहे हैं। यदि हम आर्थिक संबंधों की बात करें तो जहां 2015-16 में व्यापार 1.89 बिलियन डॉलर था, वो 21-22 में 2.84 बिलियन डॉलर और 22-23 में लगभग 3 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा बढ़ चुका है, यानी हम वृद्धि दर्शा रहे हैं आर्थिक संबंधों में, ध्यान रखिएगा। साथ ही फिलीपीन अंतरिक्ष एजेंसी और इसरो के बीच सहयोग को कवर करने के लिए दोनों देश आर्थिक संबंधों का विस्तार कर रहे हैं, यानी अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी दोनों देश सहयोग कर रहे हैं। यदि समुद्री संबंधों की बात करें तो दोनों देश हिंद प्रशांत क्षेत्र यानी इंडो पैसिफिक क्षेत्र में नियम आधारित व्यवस्था की स्थिरता और सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है, यानी एक नियम आधारित प्रणाली की बात करते हैं, फ्री नेविगेशन की बात करते हैं, जो अंतरराष्ट्रीय नियम है उनकी स्वीकार करने की बात करते हैं जिसको चाइना मानने से मना करता है, ध्यान रखिएगा। भारत और philippines भारत आसियान समुद्री अभ्यास में भी भाग लेते हैं, तो इस माध्यम से भी दोनों देशों के बीच मजबूत संबंध है। सबसे महत्वपूर्ण है रक्षा संबंध, ध्यान रखिएगा। philippines के रक्षा बलों द्वारा भारत के ब्रह्मोस शोर आधारित anti ship anti ship missile system की खरीद के लिए 374 मिलियन डॉलर के अनुबंध पर हाल ही में हस्ताक्षर किए गए हैं। समुद्री रिमपैक अभ्यास में भाग लेने के साथ दोनों देशों की रक्षा और सुरक्षा साझेदारी बढ़ रही है, यानी हम निर्यात कर रहे हैं philippines को ब्रह्मोस एंटीशिप मिसाइल्स जैसे उपकरण और साथ ही रक्षा और सुरक्षा के क्षेत्र में अलग अलग मायनों में, जैसे हम सैन्य अभ्यास की बात करें, हम अलग अलग माध्यमों में सहयोग की बात करें तो philippines के साथ हमारे संबंध बढ़ रहे हैं। यहाँ पे हम अलग रक्षा संबंधों की बात करें तो भारत ने मनीला में रेजिडेंट डिफेंस अताशे कार्यालय खोलने का फैसला किया है। तट रक्षकों के बीच सहयोग बढ़ा रहे हैं। समुद्री सुरक्षा, आपदा प्रतिक्रियाओं पर प्रशिक्षण और संयुक्त अभ्यास का विस्तार philippines के साथ जारी है। यानी कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक रीजन में भारत अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को कायम रखने का हर संभव प्रयास कर रहा है। प्रत्यक्ष तौर पे तो वो टक्कर नहीं ले रहा है चाइना से और ये भारत की स्ट्रेटेजी, रणनीति का हिस्सा है, लेकिन अब प्रत्यक्ष तौर पे भारत अपनी भूमिका को बढ़ा रहा है ऐसे देशों के साथ आर्थिक, विशेष तौर पे रक्षात्मक संबंधों को सुदृढ़ बना के। और भारत का स्पष्ट तौर पे कहना है, जैसे आप क्वाड के माध्यम से भी देख सकते हैं, इंडो पैसिफिक रीजन में शांति हो, स्थिरता हो, नियम आधारित व्यवस्था हो और स्वतंत्र नेविगेशन जैसे जो सिद्धांत है उनकी बात भारत लगातार करता रहा है। तो ये एक छोटा सा मुद्दा था जिसमें हमने दोनों देशों के बीच सहयोग की बात की। आपका क्या विचार है भारत और philippines के सहयोगात्मक संबंधों पे? अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब बात करते हैं, यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो आप हमारे P2I बैच से जुड़ सकते हैं। 18 किताबों के साथ ये बैच आपको मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है यदि आप एल डी लाइव कोड का प्रयोग करोगे तो। आज से क्लासेस शुरू हुई हैं, देर किस बात की, फटाफट जाइए StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाके भी आप एडमिशन ले सकते हैं। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे Telegram channel Lalita Dahiya academy, Instagram Lalita Dahiya academy और फेसबुक पेज पे। बाकी आपके क्या विचार हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, all thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.